श्रीसाई सच्चरत्र अध्याई दस श्रीसाई बाबा का रहन सहन शयन पटिया शिर्डी में निवास उनके उपदेश उनकी विने शीलता नानावली सुगम पत श्रीसाई बाबा का सदा ही प्रेम पूर्वक स्मरन करो क्योंकि वे सदाईव दूसरों के कल्यानार्थ ततपर तथा आत्मलीन रहते थे उनका स्मरन करना ही जीवन और मृत्यों की पहली हल करना है साधनाओं में यह अतिश्रेष्ठ तथा सरल साधना है क्योंकि इसमें कोई द्रव्य व्याई नहीं होता केवल मामूली परिश्रम से ही भविश्य नितांद फलदायक होता है जब तक इंद्रियां बलिष्ठ है खशन खशन इस साधना को आचरन में लाना चाहिए अन्य सब देवी देता तो भ्रमित करने वाले हैं केवल गुरू ही इश्वर है हमें उनके ही पवित्र चरन कमलों में श्रद्धा रखने चाहिए वे तो हर इंसान के भाग्य विधाता और प्रेम मैं प्रभू हैं जो अनन्य भाव से उनकी सेवा करेंगे वे भव सागर से निश्चे ही मुक्ति को प्राप्त होंगे न्याय अथ्वा मिमामसा या दर्शन शास्त्र पढ़ने की भी कोई आविशक्ता नहीं है जिस प्रकार नदी या समुद्र पार करते समय नाविक पर विश्वास रखते हैं उसी प्रकार का विश्वास हमें भव सागर से पार होने के लिए सद गुरू पर करना चाहिए सद्गुरु तो केवल भक्तों के भक्ती भाव की ओर ही देखकर उन्हें ज्यान और पर्मानंद की प्राप्ति करा देते हैं गत अध्याय में बाबा की विख्षा वृत्ती भक्तों के अनभव तथा अन्य विश्यों का वर्णन किया गया है अब पाठकन जाने कि श्री साई बाबा किस प्रकार रहते थे शयन करते और शिक्षा प्रदान करते थे बाबा का विच्चत्र विस्तर पहले हम यह देखेंगे कि बाबा किस प्रकार शयन करते थे श्री नाना साहिब डेंगले एक चार हाथ लंबा और एक हतेली चौड़ा लकड़ी का तखता श्री साई बाबा के शयन के हितु लाए तखता कहीं नीचे रखकर उस पर सोते ऐसा ना कर बाबा ने पुरानी चिंदियों से मस्जिद की बल्ली से उसे जूले के समान बांध कर उस पर शयन करना प्रारंब कर दिया चिंदियों के बिल्कुल पतली और कमजोर होने के कारण लोगों को उसका जूला बनाना एक पहेली सा बन गया चिंदियां तो केबल तखते का भी भार सहन नहीं कर सकती थी फिर वे बाबा के शरीर का भार किस प्रकार सहन कर सकेंगी जिस प्रकार भी हो यह तो राम ही जाने परन्तो यह तो बाबा की एक लीला थी जो फटी चिंदिया तखते तथा बाबा का भार संभाल रही थी बाबा को तखते पर बैठे या शयन करते हुए देखना देवताओं को भी दुरलब दुरुश्य था सब आश्चरी चकित थे कि बाबा किस प्रकार तखते पर चड़ते होंगे और किस प्रकार नीचे उतरते होंगे कौतुहल वर्ष लोग इस रहस्योद घाटन के हेतु दृष्टी लगाए रहते थे परन्तु यह समझने में कोई भी सफल न हो सका और इस रहस्य को जानने के लिए भीड उत्तरोतर बढ़ने लगी इस कारण बाबा ने एक दिन तखता तोड़कर बाहर फेक दिया यद्यपी बाबा को अश्ट सिधिया प्राप्त थी परन्तु उन्होंने कभी भी उनका प्रयोग नहीं किया और ना कभी उनकी ऐसी इच्छा ही हुई वे तो स्वतहा ही स्वाभाविक रूप से पूर्णता प्राप्त होने के कारण उनके पास आ गई थी ब्रम्ह का सगुन अवतार बाहे द्रिष्टी से श्री साई बाबा साढ़े तीन हाथ लंबे एक सामान्य पुरुष थे फिर भी प्रत्येक के हरदय में वे विराजमान थे अंदर से वे आसकती रहे और स्थिर थे परन्तु बाहर से जन कल्यान के लिए सदाईव चिंतित रहते थे अंदर वे संपुर्ण रूप से निस्वार्थ थे भक्तों के निमित उनकी हृदय में परमशाती विराजमान थी परन्तु बाहर से वे अशान्त प्रतीत होते थे वे भीतर से ब्रम्ह ज्यानी परन्तु बाहर से संसार में उल्जहे हुए दिखलाई पड़ते थे वे कभी प्रेम दृष्टी से देखते तो कभी पत्थर मारते कभी गालियां देते और कभी हृदय से लगाते थे वे गंभीर, शांत और सहंशली थे वे सदा दृड और आत्मलीन रहते थे और अपने भक्तों का सदय उचित ध्यान रखते थे वे सदा एक आसन पर ही विराजमान रहते थे वे कभी यातरा को नहीं निकले उनका दंड एक छोटी सी लपड़ी थी जिसे वे सदय अपने पास संभाल कर रखते थे विचार शून्य होने के कारण वे शांत थे उन्होंने कंचन और कीर्ती की कभी चिंदा नहीं की तथा सदा ही भिक्षा वृत्ती द्वारा निर्वाह करते रहे उनका जीवन ही इस प्रकार का था अल्लाख मालिक सदय उनके होंटों पर हता था उनका भक्तों पर विशेश और अटूट प्रीम था वे आत्म ज्यान की खान और परम दिव्य स्वरूप थे श्री साई बाबा का दिव्य स्वरूप इस तरह का था एक अपरिमेत अनंत सत्य और अपरिवर्तनशी सिध्धान्त जिसके अंतरकत यह सारा विश्व है श्री साई बाबा में आविर्भूत हुआ था यह अमूल्य निधी केवल सत्व गुण संपन और भाग्यशाली भक्तों को ही प्राक्त हुई जिन होने श्री साई बाबा को केवल मनुष्य या सामान्य पुरुष समझा या समस्ते हैं वे यथार्त में अभागे थे या हैं श्री साई बाबा के माता पिता तथा उनकी जन्मति थीका ठीक ठीक पता नहीं परंतु उनके शिर्डी में निवास के द्वारा इसका अनुमान लगाया जा सकता है जब पहले पहल बाबा शिर्डी में आये थे तो उस समय उनकी आयु केवल 16 वर्ष की थी वे शिर्डी में तीन वर्ष तक रहने के बाद फिर कुछ समय के लिए अंतरधान हो गए कुछ काल के उपरांत वे औरंगाबाद के समीब प्रकट हुए और चांद पाटिल की भारात के साथ पुनहा शिर्डी पधारे उस समय उनकी आयू बीस वर्ष की थी उन्होंने लगातार साथ वर्षों तक शिर्डी में वास किया और सन 1918 में महासमाधी ग्रहन की इन तथ्यों के आधार पर हम कह सकते हैं कि उनकी जन्मति थी सन 1838 के लगखत थी बाबा का धेई और उपदेश सत्रहमी शताब्दी में संत रामदास प्रकट हुए और उन्होंने यवनों से गायों और ब्राह्मनों की रक्षा करने का कारियर सफलता पूर्वक किया परंतु दो शताब्दियों के व्यतीत हो जाने के बाद हिंदू और मुसल्मानों में वैमनस्य बढ़ गया और इसे दूर करने के लिए ही श्री साई बाबा प्रकट हुए उनका सभी के लिए यही उपदेश था कि राम और रहीम एक ही है और उनमें किंचित मात्र भी भेद नहीं है फिर तुम उनके अनुयाई क्यों प्रुथक प्रुथक रहकर परस्पर जगडते हो अज्यानी बालकों दोनु जातियां एकता साध कर और एक साथ मिल जुलकर रहो शान्त चित्त से रहो और इस प्रकार राष्ट्रिय एकता का ध्ये प्राप्त करो कलह और विवाद व्यर्थ है इसलिए ना जगड़ो और ना परस्पर प्राण ज्धा तक ही बनो सदैव अपने हित तथा कल्यां का विचार करो श्री हरी तुम्हारी रक्षा अवश्य करेंगे योग्य वैराग्य तप ज्ञान आदी इश्वर के समी पहुंचने के मार्ग है यदि तुम किसी तरह सफल साधक नहीं बन सकते हो तो तुम्हारा जन्म व्यर्थ है तुम्हारी कोई कितनी ही निंदा क्यों न करे तुम उसका प्रतिकार न करो यदि कोई शुभ कर्म करने की इच्छा है तो सदैव दूसरों की भलाई करो संग्षेप में यही श्री साई बाबा का उपदेश है कि उपर्युक्त कथा नुसार आचरन करने से भौतिक तथा आध्यात्मिक दोनों ही ख्षेत्रों में तुम्हारी प्रति होगी सच्चिदानंद सद्गुरु श्री साईनाथ महराज गुरु तो अनेक हैं कुछ गुरु ऐसे हैं जो द्वार द्वार हाथ में वीना और कर्ताल लिये अपनी धार्मिक्ता का प्रदर्शन करते फितते हैं वे शिश्यों के कानों में मंत्र फुकते हैं और उनकी संपत्ती का शोशन करते हैं वे ईश्वर भक्ती तथा धार्मिक्ता का केबल धोंग ही रचते हैं वे वस्त तहा अपवित्र और आप धार्मिक होते हैं श्रीसाई बाबा ने धार्मिक निष्ठा प्रदर्शित करने का विचार भी कभी मन में नहीं किया दैहिक बुध्धी उन्हें किंचित मात्र भी छूना गई थी परन्तु उनमें भक्तों के लिए असीम प्रेम था गुरु दो प्रकार के होते हैं नियत और अनियत अनियत गुरु के आदेशों से अपने में उत्तम गुणों का विकास होता तथा चित्त की शुधी होकर विवेक की वृध्धी होती है वे भक्ती पत्पर लगा देते हैं परन्तु नियत गुरु की संगती मात्र से द्वैत बुध्धी का हरास शीध्र ही हो जाता है यथार्थ में जो हमें आत्मस्थित बनाकर इस भवसागर से पार उतार दे वही सद्गुरु है श्री साही बाबा उसी कोटी के सद्गुरु थे उनकी महानता अवर्णनी है जो भक्त बाबा के दर्शनार्थ आते उनके प्रश्न करने के पूर्व ही बाबा उनके समस्त जीवन के त्री कालिक घटनाओं का पूरा-पूरा विवरन कर देते थे वे समस्त भूतों में ईश्वर दर्शन किया करते थे मित्र और शत्रु उन्हें दोनों एक समान थे वे निस्वार्थी तथा दिल्ड थे भाग के और दुर्भाग के का उन पर कोई प्रभाव न था वे कभी संशय ग्रस्त नहीं हुए देह धारी होकर भी उन्हें देह की किंचित मात्र आ सकती न थी देह तो उनके लिए केवल एक आवरन मात्र था यथार्थ में तो वे नित्य मुक्त थे वे शिर्डी वासी धन्य हैं जिन होने श्री साई बाबा के ईश्वर रूप में उपासना की सोते जाते खाते पीते वाडे या खेत तथा घर में अन्यकार्य करते हुए भी वे लोग सदय उनका स्मरण तथा गुनगान करते थे साई बाबा के अतरिक्त दूसरा कोई इश्वर वे मानते ही न थे शिर्डी की नारियों के प्रेम की माधुरी का तो कहना ही क्या है वे बिलकुल भोली भाली थी उनका पवित्र प्रेम उन्हें ग्रामीन भाषा में भजन रचने की सदय प्रेना देता रहता था यद्यपी वे शिक्षित न थी तो भी उनके सरल भजनों में वास्तिविक काव्य की जलक थी यह कोई विद्वत्ता न थी वरन उनका सच्चा प्रेम ही इस प्रकार की कविता का प्रेरत था कविता तो सच्चे प्रेम का प्रकट स्वरूप ही है जिसमें चत्रशोता गण ही यथार्थ दर्शन या रसित्ता का अनकों करते हैं बाबा की विनय शीलता ऐसा कहते हैं कि भगवान में छै प्रकार के विशेश गुन होते हैं यथा कीर्ती, श्री, वैराग्य, ज्ञान, अईश्वर्य और उदार्ता श्री साई बाबा में भी ये सब गुन विध्यमान थे, उन्होंने भक्तों की इच्छा पूर्ती के निमित ही सबुन अवतार धारन किया था उनकी कृपा बड़ी ही विचित्र थी, भक्तों के हेतु, वे अपने श्री मुख से ऐसे वचन कहते, जिनका वर्णन करने का सरस्वती भी साहस न कर सकती उनमें से यहाँ पर एक रोचक नमूना दिया जाता है, बाबा अती विनम्रता से इस प्रकार बोलते, दास आनुदास मैं तुम्हारा रुनी हूँ, कैसी विनम्रता है? यद्यपी, बाहय दृष्टी से बाबा, विशे बदार्थों का उपभोग करते हुए, प्रतीत होते थे परन्तु, उन्हें किंचित मात्र भी, उनकी गंध न थी, और ना ही उनके उपभोग का ग्यान था वे खाते अवर्ष थे, परन्तु, उनकी जिहवा को कोई स्वाद न था वे नेत्रों से देखते थे, परन्तु, उस दृष्ट में उनकी कोई रुची न थी काम के संबंध में वे हनुमान सदृष्य, अखंड ब्रम्हचारी थे उन्हें किसी पदार्थ में आ सकती न थी वे शुद्ध चैतन्य स्वरूप थे, जहां समस्त इच्छाएं, एहंकार और अन्य चेश्टाएं विश्राम पाती थी संग्षेप में वे निस्वार्थ, मुक्त और पूर्ण ब्रम्ह थे इस कथन को समझने के हेतू एक रोचक कथा का उदाहरन यहां दिया जाता है शिर्डी में नाना वली नाम का एक विचित्र और अनोखा व्यत्ती था वह बाबा के सब कारियों की देखवाल किया करता था एक समय जब बाबा गादी पर विराजमान थे वहां उनके पास पहुंचा वह स्वयम ही गादी पर बैठना चाता था इसलिए उसने बाबा को वहां से हटने को कहा बाबा ने तुरंद गादी छोड़ दी और तब नाना वली वहां विराजमान हो गया थोड़े समय वहां बैठ कर वह उठा और बाबा को अपना स्थान ग्रहन करने को कहा बाबा पुनहा आसन पर बैठ कर यह देख कर नाना वली उनके चर्णों पर गिर पड़ा इस प्रकार अनायास ही आग्या दिये जाने और वहां से उठाये जाने के कारण बाबा में किंचित मात्र भी अप्रसन्नता की जलत न थी सुगम पथ संतों की कथाओं का श्रवन करना और उनका समागम यत्यपी बाह्य दृष्टी से श्री साई बाबा का आचनन सामान्य पुरुषों के सद्रश्य ही था पनंतु उनकी कारियों से उनकी असाधारन बुधिमत्ता और चतुराई स्पष्ट ही प्रतीत होती थी उनके समस्त कर्म भक्तों की भलाई के निमित ही होते थे उन्होंने कभी भी अपने भक्तों को किसी आसन या प्रानायाम के नेमों अथ्वा किसी उपासना का आदेश कभी नहीं दिया और ना उनके कानों में कोई मंत्र ही फूंका उनका तो सभी के लिए यही कहना था कि चातुर्यत्याग कर सदैव साई साई समरन करो इस प्रकार आचरन करने से समस्त बंधन छूट जाएंगे और तुहें मुक्ती प्राप्त हो जाएगी पंचागनी, तप, त्याग, स्मरन, अश्टांग योग, आदी का साध्य होना केवल ब्राह्मनों को ही संभव है मन का कार्य विचार करना है, बिना विचार किये वह एक ख्षण भी नहीं रह सकता यदि तुम उसे किसी विशय में लगा दोगे, तो वह उसी का चिंतन करने लगेगा और यदि उसे गुरू को अरपन कर दोगे, तो वह गुरू के संबंध में ही चिंतन करता रहेगा कर चुके हैं, ये कथाएं सांसारिक भै को निर्मूल कर आध्यात्मिक पत पर आरूर करती है इसलिए इन कथाओं का हमेशा श्रवन और मनन करो, तथा आचरन में भी लाओ सांसारिक कारियों में लगे रहने पर भी अपना चित साई और उनकी कथाओं में लगाए रहो तब तो यह निश्चित है कि वे कृपा अवश्य करेंगे यह मार्ग अतिसरल होने पर भी क्या कारण है कि सब कोई इसका वलंबन नहीं करते कारण केवल यह है कि इश्चिक रुपा के अभावश लोगों में संत कथाएं श्रवन करने की रुचि उत्पन नहीं होती इश्वर की कृपा से ही प्रत्यक कार्य सुचारू एवं सुन्दर ढंग से चलता है संतों की कथा का श्रवन ही संत समागम सदृष्य है संत सानिध्य का महत्व अतिमहान है उससे दैहिक बुध्धी एहंकार और जन्मृत्यू के चक्र से मुक्ती हो जाती है हृदय की समस्त ग्रंधियां खुल जाती है और इश्वर से मिलन हो जाता है जो चैतन्य घन स्वरूप है विश्यों से निश्चही विरप्ती बढ़ती है तथा दुखों और सुखों में स्थिर रहने की शक्ती प्राप्त हो जाती है और आध्यात्मी कुनती सुलव हो जाती है यदि तुम कोई साधन जैसे नाम स्मरण, पूजन या भक्ती इत्यादी नहीं करते परन्तु अनन्य भाव से केवल संतों के ही शरनागत हो जाओ तो वे तुम्हें आसानी से भव सागर के पार उदार देंगे इसी कार्य के निमित ही संत विश्व में प्रकट होते हैं पवित्र नदियां, गंगा, यमुना, गुदावरी, कृष्णा, कावेरी, आदी जो संसार के समस्त पापों को धो देती हैं वे भी सदैव इच्छा करती हैं कि कोई महात्मा अपने चरण स्पर्ष से हमें पावन करे ऐसा संतों का प्रभाव है गत जन्मों के शुभ कर्मों के फल स्वरूप ही श्री साई चरणों की प्राप्ती संभव है मैं श्री साई के मोह विनाशक चरणों का ध्यान कर यह अध्याय समाप्त करता हूँ उनका स्वरूप कितना सुन्दर और मनोह है मस्जिद के किनारे पर खड़े हुए वे सब भक्तों को उनके कल्यानार्थ उदी विदरन किया करते थे जो इस विश्व को मिध्या मानकर सदा आत्मानंद में निमग्न रहते थे ऐसे सच्चितानंद श्री साई महराज के चरण कमलों में मेरा बार बार नमस्कार है श्री सद्गुरु सायना धर्पणमस्तू शुभंधवतू